मेरे पिशे बोले परित्राणाय साधुना मिनासाय चदुस्कृता धर्मे संथा पनार्थाए संभवामी युगे युगे अनवाद मेरे पिशे बोलिए भक्तों का उद्धार करने दुस्टों का विनास करने यथा धर्म की फिर से इस्थापना करने के लिए मैं हर युग में प्रकट होता हूँ तो इस लोग को फिर से समझेंगे भगवान के सब्द हैं बहुत सरल है इससे सरल तो कुछ भी नहीं है भगवान क्या किया रहे हैं सस्कृत परित्राण आयें साधू नाम किंका साधू का साधू के परित्राण के लिए विनास आए याहिनि बिनास करने के लिए दुस्ट कृताम जो दुस्ट कर्म करने वाले विनास करने के लिए दुस्ट कर्म करने वालों का विनास करने के लिए फिर धर्म संथापनार था है धर्म की संथापना करने के लिए सम भगवामी योगे योगे प्रकट होता हूँ योगे योगे बहुत सरल है तो अब हम सुने कि आज के स्लोप में भगवान ने बहुत सरल तरेके से अपने अवतार का कारण बतलाया है और इसमें तीन कारण बतलाया है पहला कारण क्या है कौन बताएगा पहला कारण साध्यों का अधार करने हैं दूसरा कारण दूस्तों का विनास करने हैं तीसरा कारण धर्म की यूग यूग में अवतार लेता हूं। यूग यूग में लेता हूं अवतार है। दिन नहीं कहा है कि रोज रोज अवतार लेता हूं। ऐसा नहीं कहा है। यूग यूग में अवतार लेता हूं। ऐसा नहीं कि हर सेकर्ड में अवतार लेता हूं। तो भगवान का अवतार ये भी अवतार भगवान की ये भी होतार हैं, रहा हुनसा थाध्रोके नहीं हैी पहला वाक्य प्रक्रदिया की साध्व्य आना खेर हमाने की साध्भावना भावित धान्य हुआ साधु करत क्या है तो प्रहुपत कहते हैं कि भगवत गीता कि अनुसार साधु किष्ण भावना भावित बैखती है किष्ण भावना भावत यह आंदोलन किष्ण भावना मिरत आंदोलन है यह लोगों को किष्ण भावना भावत बनाने के लिए इसका मतलब लोगों को साधू बनाने के लिए अगर साधू आप नहीं है तो फिर आप क्या है दुश्कृति आप मोटे तोर में जो है बस दो इस बिनास आयचा दुस्कृत्यों का बिनास करने के लिए तो एक तो बिनास भगमान अवतार लेते हैं तो अपने हाथ में हथ्यार लेते हैं बिनास करने के लिए इस योग में भगमान अवतार लेते हैं तो दुस्कृत्यों का बिनास किस तरह से करते हैं उनको साधू बना करके तो यह रेकेशान दूलन है, यह दुसकृतियों का बिनाश करता है, कैसे करता है उनको ही साधु बिना देता है, आपके जीवन में जो व्यक्ति था दुष्कृति था वो नश्ट हो गया है आपको निया जीवन शुरू हो गया है साध हो के रूति तो इसका एक ये भी अर्थ है इस समय जो है जो ब्यवहरिक है उदाहरन है वो यह है ठोग यह इतने दुश्कृति है कि कहां तक भगवान मारें इसलिए इस जुग में भगवान ने जो आवतार लिया है वो दुश्कृतियों का विनास किस प्रकार से करते हैं उनकी जो मनो ब भगवाना है उसको नस्ट करते हैं तो साधू बन जाते हैं तो परित्राना है साधू नाम का मतलब है साधू का परित्रान करने के लिए साधू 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 कर को करत परत तो अब हमीन देखना है कि गीता में भगवान कहीं सादु सब्ड का प्रियोग किया है साधुरेव्जमुनुंतğव्यव तो इस आधार पर प्रभुपात करें गीता की अनुसार साधु यह हमारे अनुसार क्या है अलग अलग व्यक्ति के अनुसार साधुकार्थ तो कुछ लोग हैं वो साधु मतलब पहचानते हैं जितनी लंबी दाड़ी हो उतना बड़ा साधु है तो एक सज्जन थे गुणगाओं में तो हम गाड़ी ठीक कराने गई थे तो बोले आरे आप तो सफा चट रहते हैं तो आप कैसे साधु हैं तो उनका मतलब कहना है कि हम लोग सेविंग करते हैं तो हम साधु नहीं है साधु के तो वाणी से पहता है कि कौन साधु है कौन साधु ए इससे निहीं होता है फरक तो कुछ लोगों को बचार है साधु Bennett धिकिके अर्थ है अलग अलग ड्थियों के लिए अर्थ निकलता है लेक्न यहां भग्वान किया रहे है कि सधू का परित्राउन करने के लिए तो भगवान के साधू का अर्थ क्या है भगवान ने जब साधू का प्रयोग किया तो प्रहुपा लिखते हैं कि जो कृष्ण भावना भावित बेखती है वो साधू है तो नौ अध्याय 9 की स्टोक संक्या 30 में जो भगवान ने कहा है अभी चेत्षु दुराचारू यदि यह बहुत दुराचारी भी हो यह मेरा अनन्य भजन करता है तो साधू मानना जाएगा और वो जल्दी धर्मात्म ही बन जाता है फिर वो दुराचारी बनानी रहेगा यहां भगवानी कह रहे है कि दुराचार में कोई अगर भजन कर रहा हो तो साधू भजन में दुराचा श्ली लिखन है रहा दुराचार कर रहा है वह इसादु किसको कहा है ग्याचार और भाजञा शुरू वो नहीं है साथु. इसली हम दो मेंदा करते हैं ऐसे लोगों की. जो साथु दि्हाते हैं आपनेको. और फिर दूसी तरह के काम करते हैं. या छिप करके करते हैं. या कुछ दिखावा करते हैं साथु बनने का. तो उनके लिए भाक्मान साथु नहीं कहआ. बधन करते हैं फिर भजन करते हैं तो वह सा्धु हैब हम जो साधुता का दिखावा करते हैं और करते हैं दौराचात तो वह साधु है तो अभी मैं जो बता रहा था वो फिर दिमाग से पॉइंट निकल जाता ना तुम्हें क्या बता रहा था तो जो जो दिखावा करता है साधू का दिखावा करता है वेजबूर सा साधू की है और भजन का दिखावा कर रहा है दुराचार कर रहा है तो साधू नहीं है लेकिन छो दुराचारी है और सब की नजरों में दुराचारी है लेकिन वो भजदन कर रहा है तो भगवान की नजरों में वो सादू है तो यहां पर आप बोले आप क्या कह रहे हैं तो वही तो बात है वही बातों में बता रहा हूं कि भगवान मतलब सादू किसको कहा है मतलब कहने का यह है कि सबसे पहले हम प्रिचार करते हैं अभी यह जो हरे किसन का प्रिचार करता है अभी आपको जब नहीं करना चाहिए आपको माला वजब नहीं करना चाहिए भक्त बनने के लिए आप अभी जो है बेविचार छोड़िये नर्सा छोड़िये मान सहार छोड़िये हमारा यह प्रिचार नहीं है हडना चाहिए अधार्मिक लग रहा है और अगर अधार्मिक है भी इख अभातवी प्रूने कृण्र चेतना अगर ब्यादि को सुछु कर दिया है हरे किष्ण का जब करना शुरू कर दिया है, पुरुपात की पुष्टे में पढ़ना शुरू कर दिया है, तो पुरुपात के ते हैं उसे सादो समझना चाहिए, तो उसकी रख्षा शुरू हो गई, उसकी रख्षा निश्यत है, हाला कि अभी वो पाप कर्म में लगा हुआ लेकिन तो भी उसकी रक्षा निश्यत है क्योंकि उसने उसकी भक्ती शुरू कर दिया, तो वही भगवान गीता में बता रहे हैं कि अभी छेतु दुराचारू, बहुत ही दुराचारी हो, और मेरा अनन्य भैजन करे, अनन्य भैजन का मतलब क्या है कि उसने कृष्ण की सरण ले लिए हैं कि मैं दुराचारी हूँ, अभ ये खृष्णा अब आप मेरी रक्षा कीजी, अपनी शेवा में लगाई है, ठाट्षा में मुझे अपनी सेवा में लगाई है, और इस प्राधना में ये भावना है, कि मैं आपकी सेवा नहीं कर सकता, मेरे पास शक्ती नहीं करने की और माया ने मझे अपनी सेवा में लगाया हुआ है और किसी के अंदर सच्छी भावना है कि मुझे अपनी सेवा में लगाईए तो वह साधू है तो भगवान जो है उसके इस समझ लेते हैं और उसको साधू कोसत कर देती है यह उसी तरह से हैं जैसे पंखा चल रहा है तो आप में स्विजबंद कर दिया तो भी पंखा चल रहा है लेगन जो जानकार है उसकी नजर में पंखा बंद हो गया है यान कियो फंट हुने गणा है झाल तो उसी प्रकार से भागवान ऊजो है उस ब्रक्टी को सादु farmer करते हैं यो सच्चे हिर्धे से भागवान को पकारता है और कहता है कि मुझे अपनी सरण में दीजिए मुझे अपनी सेवा में लगाईए और भगवान जो है उसको फिर शक्ति देते हैं कि वो माया से छोड़ पाता है या भगवान के संकेत से माया देविए उसको छोड़ देती तो भगवान की माया तो वो माया से छोटेगा और भ पर प्रहुपण लिखते हैं कि अधार में लगने वाले व्यक्ति में पूर्ण किर्षन चेतना हो तो उसे साधु समधना चाहिए, तो साधु की रक्षा भगवान करते हैं, तो आगे प्रहुपण लिखते हैं, दुस्कृताम उन भेक्तियों के लिए है, अब दुस्किताम के परवाहे नहीं करते तो दुष्कृताम सब्द आया है कहीं पर गीता में कि प्रहुपात गीता से ही दुष्कृताम सब्द के ब्याख्या कर रहे हैं दुष्कृती इस लोग संक्या पंद्रा में भागवान कहते हैं कि दुष्कृती लोग है मेरी सरण में नहीं आते तो एक ही परिवासा है दुष्कृती की गलत काम करने वागवान वही बिकती है जो किर्शन की सरण में नहीं आता है वागी जतने भी गलत काम है जतने भी गलत काम है कोई अगर कर रहा है इन किर्शन की सरण अगर लेता है तो साधू है क्योंकि उसने किर्शन की सरण लिया तो छिप्रों भवकत धर्मा आत्मा जलदी धर्मा में गया गया ने मैं कहता हूँ पंखा बंद हो गया, तो मिझे पता है सुच बंद हो गया, पर सी प्रकार से भगवान जो है, दुष्कृताम, दुष्कृति, सब्वेकर प्रयोग कर रहे हैं, उनके लिए कर रहे हैं, जो किर्शन की स्थरण में नहीं आते हैं, और चाहे वो दिखाई दें अ जैसे में बताया गया है कि सुची होए मुची होए, सुची होए, मुची होए, जदी किस्ना तजी, और मुची होए, सुची होए, जदी किस्ना तजी, किस्ना भजे, सुची होए, मुची होए, अब जो सुची है यानि पवित्र है, तो मुची हो जाएगा, मुची समझते पवित्र है वो अपवित्र हो जाता है यहां पर पवित्र की बात है साधू का मनला पवित्र और तो यहां पर प्रहुपा लिखते हैं कि दुष्कृताम उन बेक्तियों के लिए जो क्रिष्ण भावनमत की परवाहे नहीं करते ऐसे दुष्कृताम या उपद्रवी मूर्ख तरह अधम बेक्ति के लाते हैं उसी स्लोग में है भगवाने का है नमाम दृस्तुर मूधा अधम नराधमा मूधा नराधमा तो पहरे प्रकार के दुष्क्रति हैं मूध है दूसरे प्रकार के दुष्क्रति है नराधम अधम है ना फिर तीसरे आगे पर बहले ही वे सांसारिक सिक्षा से विभूचत क्यों नहों सांसारिक सिक्षा से विभूचत हैं वो इसलिए कि कि कि कृष्ण की भक्ति निया है जो असिक्षित लोग हैं जो पिछड़े हैं हम तो बहुत उन्नत हैं हमारे पास बहुत सिक्षा है हम तो अ पड़ाई करते हैं हम तो बहुत बड़ी डॉक्टर हैं जो ज़्यादा बड़े मरीज है और ज़्यादा दुख नेहें तकलीप में हमारे पास सब्पर कार का हिलाज है तो हम किर्षिं के शरन क्यों ने हैं तो एक जिन के पास बहुत शिख्छा है जिन कि शरन नहीं ले इसी लिए तो माया हिरत ज्ञान, उनको कहें माया हिरत ज्ञान, माया के तरण के ज्ञान हरन हो चोगा है, किसी विमामने में शिक्षा, मैं आप लोगों के पर प्रहार नहीं कर रहा हूं तो इसलिए पर उपरति के ज्द्अक सरे गार पागो कि अगर वो किष्ण की स्थनन में नहीं आता है तो माया हिरत ज्ञान हो तो इसलिए प्रभुपत के हैं सांसारिक सिक्षा से भूचत क्यों नहीं हो आगे इसके विपर देदी कोई सत प्रसत किष्ण भावनमृत में लगा रहता है तो वह विद्वान या सुशन स्कृत ना भ जाडू लगाना है या कोकिंग करना है प्रसाद बिनाना है भकतों के सेवा करना है इसकी कारे में लगा है तो वह अगर विद्वान या शुशनस्कृत ना भी हो तो भी फिर भी साधू माना जना पृड़न या, इसे बात पर नहीं कि हम बहुत विद्वान हैं इереक्ष्ष आवशक नहीं कि वे इनके बिनास के लिए उस दुरूप में अवतरत हों जिस दुरूप में वे रावन तथा कंसका बद करने के लिए हुए थे अब यहाँ पर प्रहुपाद जी इस बात को उठा रहे हैं कि भगवान ने कहा कि मैं अवतर लेता हूं दुरूपाद इस बात की चर्चा कर रहे हैं कि दुरूपाद का बिनास करने के लिए भगवान को हमेशा अवतर लेने आवशकता नहीं है भगवान तो साध्यों का इधार करने के लिए, साध्यों की रक्षा करने के लिए, साध्यों को सुख पहुचाने के लिए अवतार लेते हैं, लेकिन जो दुष्टों का बिनास कारी है, उसके साथ में हो जाता है, उनको इसके लिए अलग से अवतार लेने की जिरुवत नहीं तो प्रोपा लिखते हैं कि भगवान के लिए आबश्यक नहीं कि इनके बिनास के लिए उस दुरूप में आवतारे थे हो जिस दुरूप में रावन तथा कंसका बद करने के लिए हुए थे तो रौपवा लिए के लिए ख्टार हुआ है। रौपवा हुआ है। तो उनके धाम में उनके बहुत सेवक भी हैं, तो अपने सेवक को भी सक्ति दे सकते हैं, आगे, किन्तो भागवान तो अपने उन्निसकाम भक्तों को तुष्ट करने के लिए विशेष रूप से अवतार लेते हैं, जो असुन दौरा निरंतर तंग किये जाते हैं, असुन लो को सुप करने करने, आगे, असुन भक्त को तंग करता है, भले ही वह उसका सगा संबन्धी क्यों न हो, यह तो भी प्रहलाद महराज हरन कर सिभू के पूत्र थे, क्यों तो भी अपने प्रिदा द्वारा उत्पीड थे, तो यह जो है दुस्कृति सबसे मतलब उची स्रणी के हैं, चार प्रकार के दुस्कृति भगवान ने बताए हैं, पंद्र में इस लोक में, तो मूढ है, नराधाम है, मायाहरत ग्यान, आसुरी भावासित, और यह एक से एक बढ़ करके हैं, चौथा जो दुस्कृति है, वो सबसे उंची सबसे उंची स्थितिवे हैं, दुस को जो है, बहुत नफ्रातुद्य बहुत चड़ होती है, और वो इसलिए तंग करता है, कि यह किस्न का भक्तियों, यह किस्न का भजन क्यों करता है, तो वो सबसे उंची स्रेनी का, क्या है, दुस्कृति है, दुस्कृति है, तो जैसे हिरानकर से को, सबसे उंची स्रेनी का अपने पुत्र को इसलिए तंग कर रहा था कि ये किष्ण का भख्ष को बन गया तो यह दे भी प्रणाद महाराज हिरन कस्टिपों के पुत्र थे किंट तो भी वो अपनी प्रता की दोरा उत्पीड थे इसी प्रकार किष्ण की माता देव की यह दे भी कंस की बहन थी किंट क्योंकि उनके प्ति इस देव को इसलिए दंडित किया गया था क्योंकि उनसे कृष्ण को जन्व लेना था तो जैसे कि कर दोंही के द्वारा का दाशन को पता चला कि जिस बहन को तुम उसके सादी की अफसर पर सस्तुराल लेकर जा रहे हो उसी की गर्व से जो आट्मा प और उसने सबसे पहले क्या विचार किया कि इसकी ही हत्या कर दूँ इसकी ही हत्या कर दूँ ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी इसकी ही हत्या कर दूँ लेकि जब बस्दयो जी ने बचन दिया कि भई तुम इतने वीर हो और वीरों के लिए तो ये बड़ी कलंक की बा तुम्हारी द्वारा इसका पालन पोशन होना चाहिए उसकी तुम हत्या कर रहे हो तो बहुत बड़ा दोस्त बनेगा तुम्हारा लेकिन हाँ इतना मैं कहें देता हूं कि जतने पृत्र होंगे तुम्हारे हाथ मैं सौम दूंगा तो इस तरह से बस दियो जिने टालने की तो लेकन कंस कितना दुश्ट है तो यहां पर प्रुपा लिखते हैं कि इसलिए दंडित किया गया उनसे किसने को जन्म देना था आतहा भगवान किसने मुख्यता देवकी के उधार के लिए प्रकट हुए थे कंस को मारने के लिए नहीं तो देवकी को उन्होंने दर्शन दूर किया और फिर बहुत सी लिलाएगी भगवान ने देवकी बसद्यों के पुत्र की रूप में बहुत सी जाएगी तो यह आगे प्रुपाल के हैं किन्तों यह दोनों कार एक साथ संपन हो गए दोनों कारे कौन कौन से हैं पहला कारे था कौन से का संपन हो गए आता यह कहा जाता है कि भगवान भक्त का उधार करने के लिए दिविन्य अवतार लेते हैं आगे किस अंदाज के विराज कृत चतन चरित अमृत के नेमने लखित श्लोकों मद धलीला अध्यावीस पयार संख्या 263-24 से अवतार के सिध्धानतों का सारांस प्रिकट होता है क्या है स्रिष्टि हेतु एई मूर्ती प्रपंचे अवतारे से इश्वर मूर्ती अवतार नाम धरे मायातीत बरभ्यों में सबारवस्थान विश्वे अवतारी धरे अवतार नाम अवतार अथ्वा इश्वर का अवतार भगवत धाम से भौतिक प् इसको अंग्रेजी म॒लते हैं descending, तो अवतार का मतलब है जो उतरना, तो भगवान उतरते हैं तो कहां से उतरते हैं ? अपने धाम से उतरते तो भगवान के जथने भी तो उनकी अलग-अलग धाम है, और सब वेकूंट है, अलग प्रकार के वेकूंट है. तो यहां पर हुपालित में इस्वर का वो विशिस्टूप जो इस प्रकार अवतरित होता है, अवतार के लाता है. ऐसे अवतार भगवत धाम में श्थेत रहते हैं. जब बहुत एक रोप में रहते हैं, राम आवतार होता है, तो भान्राम का भी एक अलग स्थान है, जहां वो इसी रुप में लिलाएं करते हैं, तो ऐसे जितने भी अवतार हैं, उनके अपने धाम हैं, आध्यात्मे जगत में उनके अपने लोख हैं, आगे, अवतार कही तरह के होते हैं ये था पुरुजब शावतार, गुलावतार, लिलावतार, सक्यविशावतार, मन्वंतर वतार और युगावतार इंशत सबका इस प्रह्मभान मेजelson में आदी भगवान है और समअध अवतारों के उत्गम है इस बात को समझना यहां प्रते कि श्लोग के अंत में गोविंदम आदि पुरुस्वर्ण सम्त हम भजामी यह छोड़ा है हर बान श्लोग के अंतिम पंक्ती में यहांदा है तो उसमेंि बता है नाना वतार करोद भवने सुकेंट। वहुरा की त causal हे है sonant किषुना इसन्लोक आप JOSHตरीवन पजित हो ऑघ्यन गोविंदते वह दुन हो दिश्रूकि पंक्ते का है रामादी मॉर्थिसू सो यथा रामादी मौॉर्थिसु कला न। इह मेने तिश्थन नामना वतार मकरोथ भवनेशु किंतु। रामादि मूरतिसु कला नेमेने तिस्थन। तो राम, नर्सिंग, आदी जो भगवान के अवदार होते हैं, उनमें अपनी कलाओं को सीमित करके भगवान ने अवदार लिये। किंतु। किष्ना स्वयं सम्भवत। लिए। किष्न केंदेगार मनभवान किसे मुस्य पहर आन बियसे किषी दोर्सण दिया जलता तो पराबर रोशनी होता वक्यान वक्यानि सान। यह फिर है कि यह पहला दिया है कि इस कंदो भगवान किर्षण आदि भगवान है वा समध अवतारों के उधियम है भगवान सरी कि शुद्य भक्तों की चिंताओं को दूर करने के विशिष्ट प्रयोजन से अवतार लेते हैं उनने उनकी मूल बिन्दावन लीलाओं की रूप में देखने के उत्तुके रहते है ये किष्ञ का जू अवतार है एक बिसेश्र है a जू अपनी बिन्दावन की लीलाओं को प्रिकड़ करते है तो प्रतिक गल्प एक बार होता हो ये कल्प 4 अरब 32 करोर साल न का है और इतनी ही बड़ी प्रलाए होती तो मिला कुल मिलाकर करके कितना हो गया आप अर्भ 44 करोर वर्ष तो आठ अरभ 44 कwerk Raphanie का जो है यह पूरा एक ब्रम्मा जी का दिन दिन कमतलब कल्प है और रात मतलब प्रल्यमिश होती है तो ब्रह मघ्जी के दिन को रहा होते हैं। प्रह जी के एकस दिन मेंं एक बार किश्न का अवतार है, तो समझे कि 8 अरब 14 करोर कोर वर्स में gonna एक बार को होता है लिखे जशन का जब कहा अब आठ अरब चौनशेश करोर साल में एक बार अगर किस्न का अवतार होना है तो हम लोग के बहुत निकट हैं पांच जा साल ही हुआ है यहां प्रुपा लिखते हैं कि कृष्ण का जो अवतार है वो बिसेश अवतार है उन भक्तों की चिंताओं को दूर करने के लिए होता है जो ने उनकी मूल बिंदावन लिलाओं की रूप में देखने के उत्सुख है अच्छा समय कितना समय समय तो मैं देख रहा हूं कितने स करना है ताइम आपका क्या है देख बजे बहुत कम समय चलो ठीक है जब तक करेंगे तो यहां पर प्रुपा लिखते हैं कि कि अधा कृष्ण आमदार का मुल अधेश अपने निस्काम भक्तों को प्रसह्न करना है तो वह निस्काम भक्त है अब निस्काम का मदर्ज उनकी कोई इछा नहीं यहां बताएगे उन'd Можно कि दूर करने के लिए भगवन आब्शा है उð तो कि स्द्यव्ग्तों चुनतत होते उनकी किर्शन की लीलाओं को देखने की ली चेंतित होते हैं। और यहाँ प्रभुपात किते हैं निस्काम भक्तों को प्रसन करते हैं। तो वो निस्काम भक्त है। अब ये बिरोधावास हो ना, कि किर्षन के भक्त निस्काम है, तो उनकी जो सुद्ध कामना है, तो ये सुद्ध कामना ही निस्काम किलाती है, कि उनके बहुत एक कामना नहीं है, तो जो जिन भक्तों की अंदर, क्योंकि कामना हमें सुद्ध करनी है, हमें कामना को नस्द नह निए निए जिए जुडु करना आपन इझय को सुड्ध करना अगर हमारे इच्ण kicking क्रिष्म का दर्शन चाहेते हैं। अगर आपन इच्छाय उती हैं, आनिक परकार कि इंद्री इंद्री इंद्लिः इप्थी कि इस्धाय होती है। तो पित्य काम खोडे। तो कोई भुक्ती कामी है, बहुते संसार की इंद्री तिप्ति में लगे हैं, कोई इच्छे करते हैं, और भुक्ती मुक्ती कामी है, मुक्ती कामी हो जनव बरह से छोटना चाहेते हैं, मुक्ती कामी हैं, लेकिन तो भी वो सुद्ध नहीं, वो फिर भी कामना है उनकी और आसांत है भुक्ती-मुक्ती कामी, और कुछ लोगों की शिद्धी की इच्छा होती है शिद्धियांपांद करके वे अपना प्रभाव जमाएंगे और लोग बहगवान कहेंगे भई यह बहगवान है देखो क्या चमतकार कर देए तो यह तीनों कामि हैं, तीनों के अंदर कामना हैं और असान्त हैं, किस्न भक्त निस काम है इसलिए वो शान्त है। इस इस काम का मतलब उसकी इच्छा होती है कि रिंदावन लिलाओं का दर्सन करने की आगे प्रुपा लिखते हैं, भगवान का बचन है कि यह प्रत्यक योगी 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 तो भगवान ने योग योग खा है तो फिर ऐसा नहीं है कि इतना सस्ता है कि किसी को भी आवतार मान लो ऐसा नहीं है तो प्रफपा देखते हैं कि भगवान का बचन है कि प्रत्यक यूग में अवत्रत होते रहते हैं इससे सूचत होता है कि कल्योग में भी अवत्तार लेते हैं तो यह जो कल्योग है यह चल रहा है तभी पांस जार साल हुए है कल्योग के और कल्योग की आयू कितनी है चार लाग 32,000 शाल, अभी 5,000 साल हुए है कल्योग को, तो कल्योग में भग्वान अवतार लेते हैं, इससे सोचे तुझा है. क्यों? भग्वान ने कहा है, योगे, योगे. ऐतार लेते हैं आगे, जैसा कि स्रीमत भाकट में कहा गया है, की चैटन महाप्रभु हैं, जोरे संकेतलब्द्न के द्वरा क्रष्ण पोझा का प्रसार किया procent में कि आप कि श्ट्रीमत भागुत में बताया गए है कि प्रीमत भागुते में एक इसलोग है कृष्नवर्णम् सम्गों पांगाश्थिर पार्सिदम् संंकिर्टन प्रायर एजन्त ही समेस्टा कि कल्यूग में भगवान की जो पूजा होती है वो किस तुरूप में होती है। जो क्रिष्ण वरनम है यह क्रिष्ण का वर्नन करते हैं. तो क्रिष्ण ने लेकर उनका जो रंग है वो क्रिष्ण नहीं है। तो एक जो क्रिश्न का अभणन करते हैं, लेकिन किस रंग लूइन है? किस रंग है? A-K adaptations, पहला के थाया. तो साक्रिष्णम अपने अंग अपन अस्तर पार्षदों के साथ में होते हैं यग्य संकिर्दन पाहर हिजनती ही सुमेद साथ तो संकिर्दन यग्य के द्वारा जो बुद्धिमान लोग हैं उनकी पुझा करते हैं तो यह जो संकित है स्रीमत भागुत्म बताएगा कि कल्योग में भगवान का अवतार इस प्रकार का होता है कि गौर बढ़न का अवतार है और कृष्ण का बढ़न करते हैं तो वो लक्षण चेतने महाप प्रुभु में हैं तो परहुपाद ये बात पुष्ट कर रहे हैं कि स्रीमत भागुत्म में जो संगित दिया गया है वह चेतन अमहाप प्रुभु के दिये यह पुझाल आ आई कि आया है कि कल्यों की ऑवतार भग्मान चतन्य महापरुव हैं जन्हों ने संकीरतन आंदु लुद्य्वन के दवारा कि पुझा कप्रसार किया और पूरे भारत में क्रिष्ण भावनमृत को भिस्तार किया He उन्हों ने विस्तार किया चत्रयम लेकिन उन्होंने ये भवनिष्वाने की आचिसा जद नंगर लारा तरी प्रफ्वित कि पूरि प्रृष्वित पूरी पृत्वी में इसको फेलाया, तो यह जो स्रीमत भागवत में बताया गया है, तो यह अवतार भागवान का है, चेतन महाप्रुव, आगे प्रुवपल के, उन्होंने यह भवश्माने की, कि संकीर्तन की यह संस्कृति सारे मिर्शु के नगर नगर सा ग्राम ग्राम मे फेलेगी, जो बंगाली पयार, मैंने भी पढ़के सुनाई, उसी को प्रुवपल बता रहे है, प्रत्वीते आचे, जत नगर आदी ग्राम, सरवत्र पचार, होई बे मोर नाम, उन्होंने यह भवश्माने की, कि संकीर्तन की यह संस्कृति सारे मिर्शु के नगर नगर प्रुपल राम में हैलेगी, भगवाण चयतनी ने को गुप्त रूप में है, कि ने प्रगठ रूप में नहीं, उस्नों, महा भारत तथा भागवध में जैसे शास्त्रों के गोह एंसों में वर्नित किया गया है, तो सास्त्रों में यह सेत्न महापुव के संकेत मिलते हैं, जगे-ज़ए मिलते हैं तो उपने इसनों में भी है ? पर भाग्वत तो है है भाग्वत में भी महाभारत में भी शुह नाम ere शुपन भाग्वत में इस पहर्ष्ट नहीं बताया जैता है इस में संकेत दिये गया है प्रपा में बंण क्कृत्तन के भक्त है तो रहते हैं कि धर्वान चेतने के संगिर्दन आंदुलान द्वारा चेतन स्हुआ कर्षित रहते हैं तो संकिर्थना अंदुला बहुत आकर्षिद है, यह संकिर्थन का बहुत आकर्षन है, बहुत आकर्षन है। यजाने ही सुमय हैं जिनकी बुद्धी जदा सु तो वे प्राया संकीरतन जग्यों के दोरा भगवान की पूजा करेंगे भगवान की पूजा करें संकेर Torah इसके तोरा भगवान की विशेश पूजा आगे पुरुपर लिते हैं, भगवान का ये अवतार दुस्टों का बिनास नहीं करता, अभी तो अपनी अहिंत्य की किर्बा से उनका उधार करता है, तो ये अवतार जो चतन्य महापुरु का जो आवतार है, इसमें भगवान बिनास नहीं करते हैं, बल्कि क्या करते हैं उन है चतन्य महा प्रुभु का वतार इसलिए विशेश है क्योंकि उनकी दुष्चता का ही बिनाज करते हैं तो यहां पर प्रुभुपात का तात्पर समाथ हो गया है अब कुछ मैं इसमें से सुनाओंगा कि स्री भगवान ने कहा यह छटनी पुष्टक है जिसमें इस स्लोक प में काफी लंबे व्याख्याएं हैं एक दो तीन चार तौन छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा तेरा पेज में इस इस लोग की व्याख्या हुए तो हमारे पर इसना समय नहीं कि हम चर्चा करते हैं सब जितने बिंदु हैं लेकर संस्थापना इसमें बताया है धर्म संस्थापना अर्था है तुसकी हमने चर्चा की है संस्थापना सब्ड का अन जिसमें बहुत भी घुहारिkeiten है और इस अंदोलन हमें फैल रहा हैं संस्थापना सब्ड का अन अर्था संस्था बनाना संस्था बनाना तो यहां पर भगवान करें धर्म संस्था बना अर्था ऐ अर्थात में इस प्रत्वी पर एक धार्मिक संस्था का निर्माण करने के लिए प्रिकट फुरता हूं यदि हम गहराई से बिचार करें तो हम समझ सकते हैं कि हरे किष्ण आंदूलन ही ऐसी धर्मिक संस्ता है जो संपूर्ण पृत्वी में हरी नाम तथा भागवत धर्म का पिरचार कर रही है श्री चतन्य महा पृभु ने जो भाविश्यमानी की थी कि संपूर्ण पृत्वी में दितने नगर तथा गिनाम है श्रवत्र हरी नाम का पिरचार होगा वज भाविश्यमानी को यही हरे किष्ण संस्ता ही पूरा कर रही तो धर्म संस्ता बनाता है तो धर्म का मतलब है संकी प्रहुपात तो आचारे हैं लेकिन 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 प्रहुपात त दर्व संकिर्तन दर्म इसमें भगवान स्थी चतन्य का जो संदेश है इसको हम सुद्ध बनाए रखें इसमें कुछ मिलावट ना करें तो इस संथा फैलती देगी और लोग सुद्ध होते हैं उनका जीवन बड़ी जल्दी पवित होता है हम स्थी चतन्य का जब संदेश देते हैं तो इसमें आपने कोई मिलावट नहीं करते हैं तो यह बहुत जल्दी काम करता है तो जैसे कोई कंपनी होती है तो दवाई अगर जो है शुद्ध बनाती है उसमें कोई मिलावट नहीं करती है तो उस कंपनी की जो दवाई है वो काम करती है अच्छे तरह काम करती है जो दूसरी कंपनिया है तो उसमें मिलावट करते हैं तो मिलावट करते हैं तो उनकी दव और इसमें चतन्य महाप्रुह का जो संदेश है वो शुद दुरूप में दिया जाता है तो लोग भक्त बनना है लोगों के जीवन सुद होता है प्रहुपाद ने इसका प्रयोग किया तो विदेशों में गए तो प्रहुपात ने किसी को नहीं कहा कि तुम मांसार बंद करो, बेविचार बंद करो, जुआ, नसा बंद करो, तब ही तुम सुद्ध होगे, प्रहुपात नहीं कहा, अगर प्रहुपात कहते है, तो वो क्या कहते है, तुम ही चले जाओ यहां से, प्रहुपात को भगा देत तो प्रहुपाद ने यह नहीं कहा, तो प्रहुपाद ने संकिर्टन नांदुरल, किर्टन ही किया, हरे किर्टन का किर्टन ही किया, और समय प्रहुपाद को कौन मिले, हिप्पी मिले जो शलकों में, जो कुत्तों की तरह, नाली के जो कुत्ते जैसे पड़े हैं, उसी तरह से प्रहुपात दो बजे से फांच मेड तक तीन घंटा किर्दन करा जेते चाहिए अजब किर्दन कराया तो किर्दन में जो है वो खूब नाचे तो वो कुछ भी नहीं समझते, हरे कृष्णा क्या होता है लेकिर इसमें शक्ति है, इस नाम में शक्ति है तो नाम की शक्ति से व आपके शेस्ष्य बनने के लिए क्या नहीं तो प्रहुपान नहीं मान सहा नहीं, बभिचार नहीं, जुवा नहीं, नसा नहीं, सब छोड़ दिया हुआ। तो इस संकीतन आधम दरन बहुत ही शक्ति साली है। इसलिए हम हर व्यक्ति से यही अनुरुत करते हैं कि भई यह हरे किष्ण मंत्र को आप अपने जीवन में जोड़ देजे। क्योंकि इस नाम में पूरी शक्ति है। अगर अपराध ना हो, नाम का अपराध ना हो, तो नाम में पूरी शक्ति है। तो यही एक संदेश है जो कि यहां दिया गया है, तो भगवान जो बता रहे हैं सम्भवामी योगी योगी तो इस कल्यूग में भगवान का अवतार मिश्टूप में हुआ है। अब आप लोगों जी और से कोई प्रश्ण है या कोई चर्चा है या मैं प्रश्ण करूँगा। यह विस्ताय बहुत रोचक है। हाँ जी, बोलिए। भगवान किसन का जो अवतार है वो किस केतेगरी में है। भगवान जब बताते हैं कि योग योग संभवामी योग योग में अवतार लेते हैं। तो भगवान का प्रतियक योग में एक अवतार होता है जो योग धर्म के स्थापना करता है। अब जैसे कल्योग है तो कल्योग में जो योग धर्म है मतलब भगवान की प्रतियक योग में जो योग धर्म है तो वो है संकिर्तन। कृतिया ध्यायतो विष्णुम त्रेतायाम इस तो मखे द्वापरे परिचरयायम कल्योग में जो ध्यान की द्वारा प्रात होता है। त्रेतायोग में वही यग्यों की द्वारा होता है। द्वापर में वही पूजा की द्वारा होता है। कल योग में वही हरी किर्टना को तो कल योग में अगर भखवान का कोई यूग अवतार होता है तो वो उस यूग की धर्म, उस यूग धर्म की यानि संकीरतन धर्म की स्थापना करने के लिए होता है तो यह चैतन महाप्रोग अवतार हुआ वो संकीरतन धर्म की स्थापना करने के लिए हुआ अच्छा अच्छा द्वापर में जो योग धर्म है वो पूजा है तो द्वापर में जो यूग अवतार होना था भगवान का तो वो इसलिए नहीं हुआ क्योंकि कृष्ण स्वयम अगर कृष्ण स्वयम आए तो जो योग अवतार है वो फिर हुआ ही नहीं और चुकि भगवान कृष्ण द्वापर के अंत में आए तो इसलिए जो योग अवतार है वो भगवान के सरी में था लेकिन उस योग धर्म के स्थापना करने की आविशकता भी नहीं थी क्योंक द्वापर का अंत हो गया , तो द्वापर में जो यूग अवतार है वो भगवान का हुआ ही नहीं , और जो यूग धर्म है तो इसकी इस्थापनागी कोई आविशक्ता भी नहीं थी लेकिन भगवान कृष्ण कल्योग के प्रारह्म होने से पहले यानि द्वापर के अंत में भगवान ने अवतार लिया तो यह कल्योग के लोगों के लिए बहुत स्वभागे की बात है भगवान कृष्ण का अवतार कल्योग के पहले ही हुआ द्वापर के अंद में हुआ और वहीं जो है जो स्री चतन्य महापुरु आए तो उन्होंने कृष्ण प्रेम दिया किष्ण प्रेम दिया तो किष्ण के अवतार में किष्ण प्रेम नहीं मिला लोगों को बहुत कम लोगों को किष्ण प्रेम मिला लेकिन चतन्य महाप्रूब के अवतार में वो किष्ण प्रेम उन्होंने खूब लुटाया जब कोई ची लुटाई जाती है तो फिर यह नहीं देखा ज़ते है कोन योग है कोन योग नहीं तो ऐसे मत अम लुटाया को एक विसेश अधारता है। तो यह हजार बार जो चतुर यूग बीटते हैं चार यूग उसको एक चक्र बोलते हैं यूग चक्र साइकिल तो हजार बार जब चारों यूग बीटते हैं तो जो है ब्रह्माजी का एक दिन होता है जो कल्प के लाता है तो उसमेंसे यह जो द्वापर जुग हुआ, इसको कैसे कहेंगे कि साथ में मनमंतर का 28 द्वापर, एक मनमंतर बार चार ज्युग बीचे बिचते हैं, तो साथ म मनमंतर चल रहा है, तो 6 मनमंतर हो गए, 6 में आप एक 70 से कुणा करिए, एक 70 में 6 से कुणा करिए, 6 कम 6 सब या ले, 426, 426 हुए ना, तो 426 वो और 28 और जोड़ दीजिए, 454, ना, तो 1000 बार जो चारोग बीतते हैं, उनमें से 454 जो द्वा पर था, यहनि पहला सत्योग, फिर पहला तरिता, फिर पहला द्वापर, फिर पहला कल्योग, फिर दूसरा सत्योग, दूसरा तरिता, दूसरा द्वापर, दूसरा कल्योग, ऐसे करते करते हैं, 455 जो सत्योग आया, फिर 455 तरिता आया, फिर 455 द्वापर आया, उसकी अंत में भगव तो यह बहुत बड़ी मतलब यह चीज है जो कि उन्होंने अपनी ब्रिंदावान लिला प्रिकट किया तो यह कुछ गहरी बातें हैं तो हमें समझना इस तरह से और कोई प्रस्ण किसे हैं प्रस्ण कर सकते हैं क्योंकि हमें ब्यभार में आपने कोई बात अपने दिमाग में सोच करके रखी ए गया, दो दो हमें कुछ हमारा काम nip कि आपने अब कि हमारा विशय है, आपने कि अगर आप काम करोशन आपनों करूंट भूक्र के हимने आपको बताया उस पर आप और तब आप प्रश्न करते हैं, तो हमें खुशी होती है कि भी आपने मन्थन की आपने बीचार में कुछ किया है, साधू है, तो साधू कि हमने चर्चा कर ली , साधू की चर्चा ने कर ली है तो हमने चर्जा के सादू समझ की इतना परयाब्थ है वागे जो रिशी मुनी कहीं अगर सब्द आता है तो फिर हम उस पर बिचार कर सकते हैं तेके ना आपका प्रश्ण अच्छा प्रश्ण है ऐसा क्यों है कि वह संकेथी दिये गए हैं और इस पर स्ट्रूप से नहीं पताया गया है भगवान चेतन ने भी जिस समयली लाएं कर रहे थी तो समय भी कुछ कुछ लोगों को उन्होंने अफना रहष्च से प्रकट किया जैसे कि जब स्री चतन चोटे से बालक थे हह कुं vary माईी नाम का बालक जैसे बहुत सरारती होता है और कभी तंग भी करता है तो माता तंग हो जाते कभी पता तंग होते हैं तो यह सब जो है नटखटी लाएं करते हैं तो तीर ख्यात्री ब्रह्मन है, तो वो भी जब उनके घर में आया, तो वो किष्ण को भोग लगा रहा है, और किष्ण का ध्यान कर रहा है, तो बालक निमाई आकर के जूठा कर देता है, तो बालक निमाई आकर के जूठा कर देता है, तो बालक निमाई आकर के जूठा कर द तो तो बालक निमाईी बोला कि तुम मुझे ही तो बलाते हो और जब मैं आता हूं तो तुम चिल आते हो तो फिर उन्होंने अपना रूप देखलाया व्रिंदवन का पूरा धृस्ति देखलाया तब ब्रामण बहुत रोया और बहुत उन्हें की प्रादना की तो भगवान क्या बोला भगवान ने बोला कि इस रहस्ट को किसी को मत बताना और तुम बताओगे तो तुम्हारा जीवन जो है नहीं रहेगा भगवान ने मतलब उनको धनकी तुम जो है कर किसी को बताओगे तो तुमको तुम्हारा में संघार करने तो भगवान मतलब यह चाहते हैं कि जिस समय वह लीला कर रहे हैं, तो समय वह प्रकट ना हो। और जो उन से जोड़ हुए हैं, ज़कर जोड़े हमिए हैं, तो उनको पूरा लाभ हो रहा है, जो पूरा थोड़ा हैं लीम है, उसमें कुछ ज़रूरत नहीं है कि उनको जाना है क्योंकि वो उनको अपना जो है मित्र मान रहे हैं या अपना पुत्र मान रहे हैं कुछ ही मान रहे हैं तो उनको जो है पूरा सुख मिल रहा है और पूरी सुरक्षा मिल रही है और जो है अन्त में उनके धामे जाएंगे तो उसमें कुछ मतलब जुरुत नहीं है कि उनका त् अब जो है उनका अदेश है कि हम उनका नाम फेलाएं उनका खुब गृंत बढ़ रहे हैं उनकी लीलाओं का जो है विस्तिर वर्णन आप पढ़ने को मिलता है और भक्तों ने उनके लिखी है लेकिन अवतार के समय आवतार के पहले भगवान अपने को गुप्त रखते हैं क् युनकी फिर लिलाओं में बाधा पड़े गिंतो हमए भगवान जो है Hans G to Kodhuk करना चाहते हैं तो कुछ अठारा पुराण हर बार द्वापर के अंत में एक ब्यास होते हैं जो लिखते हैं अठारा पुराण लिखते हैं तो ये 455 वा जो द्वापर था इसमें जो ब्यास हुए किर्शन तो आपायन नाम की ब्यास हुए अठारा पुराण लिखे तो उनमें जो है कुछ संकेत स्री लेकिन बि्रिंद्र बंदास्थाकृ और वही ब्यास दियो Ferrumr सित आथ सुद्र बरना ति रढना वूस्तार के बाद उनकि युट्र जो है चैतने भागवत में ब्रिंदा बंदा स्थावर कहते हैं कि आगे जो ब्यास होंगे वो हर पुराण में उसी चैतने का उसी प्रकार से बर्णन करेंगे जैसे राम की लिलाएं हर पुराण में मिलती है। लिखी जाती हैं और ये कोई ना कोई व्यास होते हैं, तो आगे चल करके खुल करके लिखा जाएगा, चेत्रन्य महाप्रभु वादा, ठीक है ना, आजी. प्रभु जी की शिक्षा हो जन्सारी में, इस पे ओल क्यारीशन देना चाहता था, प्रभु जी चेत्रन्य महाप्रभु वादा बत्त के रूपे अवतार दिये स्रीकृष्ण स्वयां, क्योंकि इसका मुख्यकारण ये था, अभवान ने प्रभु में समया था, जो लोग पह लेकिन कर्यूक किस्तिती तो भगवान के विजन में तो भूटकाल भुष्षिकाल सब एक ही है, वो देखे लेकि कर्यूक किस्तिती ज़्यादा आने वादी है, तो यहां पर अगर किसी का मत करना चाहे तो उपुरे सबके सब लोग समात बढ़ाएंगी, तो बचेगा ही न भगवान की शरण कैसे मत्तर लेनी चाहिए, तो यह विदी भगवान ने के वाद सिंदान्त के रूप में बोल दिया लेकिन, टैक्टिकल इंप्रिमेंट नहीं बताया कि किस तरह से करनी चाहिए, तो सी चैतने महाप्रभु सन्यासी के रूप में बढ़ाते है, और वो 24 ग अधा शंटा करना चाहिए, अधा शंटा करना चाहिए, सब चीज बैरन सूरी चाहिए, ऐसे हमारी धारणा होगी है, जन्र लोगों देगी की तहीं की बातिया, लेकिन सी चैतने महाप्रभु ऐसे आचारे है, वो भगवान अपने आपको नहीं दिगाया, अगर भगवान जबी बन जाते थे थे उसी समय, अभी तक लगवान पहले हैं, और अपने नगवी ने लोग भवान अंभी तक आजाते हैं, फ़न वह कोई भथतन नहीं मिलता है, बहुत बन जाते हैं, जैसे अधे प्रभूजी हो मेशारत बतादें, प्रकास्णूइ। सारंस्वति के वा नारायनों आप भी नारायन है, सबी इमत्त विस तरह से, तो उन लोह को मायावादियों के भी जब भूत फिलोसफी ज्यादा थी भारत में, उनको भी परास्त करने के लिए चेटने माप रहुने, विनम्रदा से भक्ति सीखा ही सबको, वैष्ट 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 परोणने मपने की और यह जीवन की पुरुणता नहीं है, घृष्ट वैष्ट के लिए more नगिकन की पूरुणता है, प्राप्त करना, जै कि घृष्ट का प्रेम प्राप्त करना, तो की प्रेम असे मितलब सबसें बड़ी पूरुणता है , मूक्ती से भी उपर है, धर्म अ तो कुछ लोग ऐसे हठ धर्मी के लोग होते हैं जो की जिद्ध पकड़े हुए हैं और वो कहते हैं कि कृष्ण कौन होते हैं ऐसा कहने वाले कि हम उनकी सरन हम क्यों किर्ष्ण की सरन ले तो वही कृष्ण लोगों की ऐसी मन भावना को देख करके अपने भक्त की रूप में अपतार लेते हैं तो वह स्वयम भक्त करके देखाते हैं वह स्वयम भक्त बन करके आते हैं तो इसलिए भगवान स्थन का अपतार है वह प्रेक्टिकल करने के लिए वह स्वयम भक्त की रूप में आये तो वह स्वयम कृष्ण है लेकर वह कृष्ण के भक्त की रूप में जब आते हैं, तो फिर हमें कुछ प्रणा मिलती है कि हाँ, हमें भग्त बनना चाहिए, यह तो गीता को पढ़ करके, बहुत लोग भग्वान बनना चाहिते हैं, और वो कहते हैं कि भग्वान गीता बोली थी, तो हम भी गीता बोल रहे हैं, हम भी भग्वान हैं, तो बहुत वह भगवान बनना चाहेते हैं भी हम तो भगवान बनेंगे हम क्यों भक्त बनें जब भगवान स्यम भक्त बनते हैं तो फिर लगता है भक्त बनने में ज़्यादा है भगवान बनने फायदा नहीं है तो भगवान स्यम जए जब भक्त बनकर के आए तो फिर हमें भक्ति का मह बहुत अच्छा है देखिए हम लोग 10 अपराद रोज बोलते हैं जो हमारी मंतर में मंगर आरती का करेकरम होता है उसमें 10 नाम अपराद हम डेली बोलते हैं तो यह जो 10 नाम अपराद हैं तो यह आपको बोलना चाहिए यह लेक्षित रूप में मिल जाएंगे हमारी मंदर में मिल जाएंगे भक्तिरसामरि शिन्दू गरन्त हुब मिल जाएंगे चतर्न महाप्रोगर श्रीक्रामरत श्यामरतु से ले लेक्षित हुए हैं 10 नाम अपराद डेली हम लोग बोलते हैं और 10 नाम अपराद हैं तो आपके मण में विचार आता है कि आप अगर अगर आप नहीं भी समझते हैं इन दस नाम अपरादों को अगर आप बोलते हैं तो आपके दिमाग में ये बिचार आता है कि मैं इन अपरादों से बचूं और अंजाने में भी ये दस अपराद में से कोई भी अपराद मेरे से ना हो तो ये भावना अगर आपके अंदर आत तो इससे आपकी बड़ी रख्षा होगी, तो नाम is पूरी शक्ती है, भघवान की, और अगर आपकी भावना होती है, कि मेरे से अपराद नाहूं और नाम प्रुफु मेरी रक्षा करें तो नाम आपकी आपराद से भी रक्षा कर सकता है आप संदे हैं इसलिए दस नाम बड़ा हम लोग डेली बोलते हैं जिनमें से पहला अपराद है उन भक्तों के निंदा करना दिनों नाम की प्रचार में जाएंगे लिखे हुए किसी भक्त से भी आप ले सकते हैं मंदर में तो डेली हम बाटा करते हैं और हम पर्चे को देख करके पढ़ा करते हैं दस नाम अपराद अगर याद ना हो तो आप लिखे तरोप में रखिए आप माला का जाप करते हैं आपने जिसे नियम बनाया है कि आपने आपको एक माला जब करना, दो माला जब करना, अगर आपने नियम बनाया है, तो उसी प्रकार से आप नियम बनाओ कि दस अपराद भी बुलिए, ठीक है, इन अपरादों से बज़तना चाहिए, ये भी जो है, उसमें अंतर में सब्द आते हैं, कि इन अपरादों से आप यह जो नाम ले रहे हैं कोई ऐसा नहीं है कि बश्च चल रहा है ऐसा ही और क्या हो रहा है क्या मिल रहा है क्या लाब हो रहा है क्या लाब नहीं हो रहा है कुछ पता नहीं है तो वो जो लक्ष है वो आप सामने रख करके आप नाम लेते हैं और इसमें कोई बाधा ना आए, आप राधों की बाधा ना आए, इसके लिए आप जो है, आपके मन में ये प्राथना पैता हो, तो इसके लिए नाम आप राध बोलने चाहिए, ठीक है ना?